Hello student, welcome in SV online classes. तो स्टूडेंट आज अपने chapter fifth of class-5th EVS उसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए question first, which game are played in our village और सिटी। अपने गांव और शहर में कौन से खेल खेले जाते हैं। तो कौन-कौन से, कुछ अप, आप अपनी मर्जी से भी लिख सकते हो जो आपके खेले जाते हैं वहाँ पे, जैसे मारदड़ी, सिटोलिया, गिल्ली डंडा, छुपा छुपी, पकड़ा पकड़ी etcetera played in our village. तो ये सारे गेम खेले जाते हैं। तो आप अपनी मर्जी से लिख सकते हो जो आपके गांव में खेले जाते हैं, आप जो गेम खेलते हो। Which game do you like to play, आप कौन सा गेम खेलना पसंद करते हो। तो जो आपको पसंद है आप उसका आंसर वो लिख सकते हो। I like to play gilli danda, मैंने लिखा है gilli danda. In kabaddi how many players are there in one team. तो कबड्डी में एक टीम में कितने प्लेयर होते हैं? 9 प्लेयर। कितने प्लेयर होते हैं? 9। नेक्स्ट देखिए अब, which games are played on an open ground. तो ओपन ग्राउंड खुले मैदान में कौन-कौन से खेल खेले जाते हैं? कबड्डी, हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल, ये सारे के खुले मैदान में खेले जाते हैं। Are played on open ground. Which games are played in room और ए क्राउड स्पेस। तो कौन से खेल हैं रूम में खेले जाते हैं या एक बंद जगह में। तो कौन कौन से हैं? Billiard, chess, table tennis, ludo. तो ये किसमें अपने क्राउड प्लेस में या एक रूम में खेले जाते हैं गेम। फिर उसके बाद आगे देखिए next, how do you feel doing yoga yogasana after prayer in the assembly. तो असेंबली में योगासन, how do you feel, आप कैसा महसूस करते हैं योगासन करके, योगा करके, after prayer in the assembly. तो असेंबली में प्रार्थना के बाद आप योगा करके कैसा अनुभव करते हैं। तो क्या आंसर होगा इसका? वी गेट ए पॉजिटिव, हम पॉजिटिव यानी सकारात्मक अनुभव करते हैं, एंड स्पिरिचुअल फीलिंग, और स्पिरिचुअल मतलब बौद्धिक अनुभव, आफ्टर डूइंग योगासन, योगा करने के बाद। फिर नेक्स्ट देखिए, if you have any experience of yoga education narrate them in the class. यदि आपको कोई योगा के बारे में एक्सपीरियंस है तो उसको आप क्लास में बताइए। तो क्या होगा देखो, yogasana make a man strong, doing yogasana daily a person can lead a healthy life for long. Yoga is also helpful in the physical, mental, intellectual and spiritual development.
तो देखिए, योगा हमें क्या बनाता है? मेन स्ट्रॉन्ग बनाता है, स्ट्रॉन्ग बनाता है। योगासन डेली अपने योगा करने से इंसान है जो कैन लीड ए हेल्थी, स्वस्थ जीवन जिएगा फॉर लॉन्ग, लंबे समय तक। योगा आल्सो हेल्प इन, तो योगा और किसमें सहायता करता है? फिजिकल, शारीरिक, मेंटल, मानसिक और इंटेलेक्चुअल यानी बौद्धिक और स्पिरिचुअल यानी आध्यात्मिक विकास में सहायता करता है। तो नेक्स्ट देखिए फिर, why should we do yoga, हम योगा क्यों करते हैं? Yoga leads to the development and art of living, तो हमारे क्या विकसित करते हैं? जीने की कला उसको विकसित करता है। And develop a positive approach towards life, तो एक सकारात्मक अप्रोच सोच को अपने क्या करता है? विकसित करता है अपने। Yoga is also helpful in physical, और किसमें सहायक है? फिजिकल यानी शारीरिक, मेंटल यानी कि मानसिक, इंटेलेक्चुअल यानी कि बौद्धिक और स्पिरिचुअल यानी कि आध्यात्मिक विकास में ये हेल्प करता है। तो अपने कुछ क्वेश्चन आंसर हो गए। अब चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन आंसर। तो नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, blow air from your mouth three four time in a empty glass और on mirror and observe what happens. तो क्या करो, हवा है उसको ब्लो करो अपने मुंह से तीन चार बार खाली ग्लास में या शीशे पे। अब देखो क्या होगा, the glass and mirror surface become blurred. Blurred मतलब यानी धुंधली हो जाएगी। आपने देखा होगा अपने ग्लास या कांच पे शीशे पे अपने क्या करते हैं, हवा ब्लो करते हैं तो वो कैसी हो जाती है, धुंधली हो जाती है सरफेस। तो कैसी हो जाएगी, ब्लर्ड यानी धुंधली हो जाएगी। फिर देखिए, whether fire can be lit up higher by blowing air from the mouth. तो क्या है, जो आग जो है जलने लग जाती है उसकी लपटें क्या होती है, तेज होती हैं। Higher by blowing air from the mouth, मुंह से हवा ब्लो करने से। तो यस it can be, हो सकता है। Whether fire can be put out, बुझ जाएगी by blowing air from the mouth. तो कहते हैं अगर अपने ब्लो करें मुंह से हवा तो क्या आग बुझ जाएगी? तो बुझ सकती है, यस it can be. फिर आगे देखिए, which instrument are played by blowing air from the mouth. तो कौन से इंस्ट्रूमेंट है काम में लिए जाते हैं जिससे अपने मुंह से हवा करके उनको बजा सकते हैं, प्ले कर सकते हैं। फ्लूट, बांसुरी, शंख और सिंगिंग अपने गा सकते हैं। Sit relaxed and breathe normally, note the time and count how many time you breathe in one minute. Repeat this exercise with your classmate also. तो सिट रिलैक्स बैठ के एंड नॉर्मली और नॉर्मली सांस लो आप और काउंट करो आप एक मिनट में कितनी बार सांस ले सकते हो। तो बाय this process, इस प्रक्रिया के द्वारा ए पर्सन, एक व्यक्ति breathe about fifteen to twenty time in a minute. तो एक मिनट में पंद्रह से बीस बार सांस ले सकता है इंसान। नेक्स्ट देखिए फिर, Take two three round of your school playground, note now note the time and count how many time you breathe in one minute. Did you find any difference? The total count of breath has increased or decreased? तो अपने स्कूल के खेल के मैदान उसके क्या करो, दो या तीन राउंड लो, उसके बाद अपनी साँसें, सांस लो और उसको काउंट करो क्या आपकी काउंटिंग है वो बढ़ी या कम हुई। तो when we run play और वॉक वेरी फास्ट, जब हम खेलते हैं या दौड़ते हैं तेज, our breath rate increase, हमारी जो हृदय धड़कन है वो क्या होती है, सांस लेने की जो दर है वो क्या होती है, बढ़ जाती है। Write the name of five indoor and outdoor games, पांच आउटडोर और इंडोर गेम के नाम। तो इंडोर गेम कौन से हो गए, chess, billiards, table tennis, carrom और लूडो। और आउटडोर गेम कौन से हो गए, hockey, cricket, football, long jump, race. तो ये बड़े मैदान में, खुले मैदान में खेले जाते हैं। ये क्या हो गए अपने आउटडोर गेम्स। फिर देखिए आगे sixty number question, what are the benefit of yoga on our body. तो योगा के क्या लाभ हैं हमारे शरीर पे। तो क्या yoga is helpful in physical, mental, intellectual and spiritual development. तो योगा किसमें सहायता करता है, अपने फिजिकल यानी भौतिक, भौतिक शारीरिक विकास में, मेंटल यानी कि मानसिक विकास में, इंटेलेक्चुअल यानी कि बौद्धिक और स्पिरिचुअल यानी कि आध्यात्मिक विकास में ये सहायता करता है। What type of work can be, can we do by blowing air from the mouth. तो कौन से अपने काम कर सकते हैं मुख से हवा ब्लो करके। By blowing air from the mouth we can blow up and put out fire, हम आग को जला सकते हैं और बुझा सकते हैं। ब्लो ए बलून और बलून को फुला सकते हैं। Cool down a hot liquid, गर्म कोई लिक्विड कोई तरल है उसको अपने ठंडा कर सकते हैं। तो आगे देखिए, in swimming the name of and in cricket the name of is very famous. तो स्विमिंग में किसका नाम फेमस है, सुना होगा आपने, भक्ति शर्मा, ये स्विमिंग में तैराकी में फेमस है। और क्रिकेट में सचिन तेंदुलकर, जिसको क्या कहा जाता है, क्रिकेट का भगवान भी कहा जाता है। तो ये अपने क्वेश्चन आंसर हो गए। एक बार और आप इनको दोबारा से देख लीजिए। First, second, third, fourth answer question के ये आंसर। आगे फिर ये nine number question, ten, eleven, twelve, उसके बाद थर्टी नंबर, फोर्टीन, और फिर ये फिफ्टी नंबर, उसके बाद इधर ही आ गए अपने sixty number, seventy number, eighty number. तो स्टूडेंट ये आज अपने क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गए। आप इसको सुंदर सुंदर अपनी फेयर नोटबुक में करिएगा। तो thanks for watching, have a nice day. और नेक्स्ट वीडियो में स्टूडेंट अपने नया लेसन शुरू करेंगे। Thanks for watching.